जैहिंद आज की टोपिक में हम लोग चर्चा करेंगे कोस्ट यानि की तर्ट के बारे में जानेंगे की तर्ट किसे कहते हैं और इसी में समूंदरी किलिप क्या होती हैं फियोड क्या होते हैं रिया तर्ट क्या होते हैं और डाले में सियन तर्ट क्या होते हैं यानि ये जो तर्ट के प्रकार हैं किसकी क्या विसेस्ता हैं आज इस वीडियो में हम यही जानेंगे तो बनेर हैं हमारे इस वीडियो में तर्ट यानि जिसे हम लोग इंगलीज में कोस्ट के नाम से जानते हैं तर्ट के अगर बात करें तो सबसे पहले आते हैं समुंदरी किलीब यानि जो समुंदर में क्याचेज का निर्मान होता है ये कोस्ट यानि तर्ट का निर्मान होता है यानि कि बरे से आकरती वाले जब समुद्र में पाई जाते हैं, तो हम लोग उसे समुद्री तटकाते हैं, यानि समुद्र में खड़ी ढाले वाले जो आकरती होते हैं, उसी को हम लोग समुद्री किलेट के नाम से जानते हैं, यही एक तटका क्या है, एक जामपल्स हो सकता ह ठीक है और यहां पे जो है यहां पे नहाया नहीं जा सकता है क्योंकि यहां की जो पानी है वे काफी गहरी होती है काफी मतलब नीचे तक होती है ठीक है जिसे हम लोग समुद्री के लेट के नाम से जानते हैं इसी में आते हैं अलग में फियोड के बारे में फियोड तट क्या पर बात करें तो जिस परकार से हम यहां पर बता यह काफी गहरी होती है सेम उसी परकार है यहां पर कि यहां पर जो है जो यहां की पानी है नदिया है समुन्द्र की जो क्या है जली छेत्र है वे काफी ठंडी होती यहां की जो जल है काफी ठंडी होती है और यह जो है धुरो जिसे मुझों करते हैं धिरोव ही छेत्र में ही पाए जाते हैं तो ढम लोगं अर्थ की बात करें हैं अर्थ की बात करें ऐघर यह फ्योट तट का है पहुए पाया जाएगा ऊत्रे द्रूब में और देख्ष निए और पहले कागर बात करें यानि कि कर्रोव और स्पूर्व के अगर बात करें तो यह जो धुरूबी है यह काफी नीचे तक हुआ करती थी ठीक है इस प्रकार की हुआ करती यानि यह सभी में जलमग नहीं था और यह क्या चीस था बरफ ही परफ बिछा हुआ था लेकिन अब जो है यह धीरे परफ तक की एक्जामपल है ठीक है अगर हम लोग बात करें रियात अट की रियात यह रियात यह होते हैं अगर हम लोग भारत की आकिरती की बात करें तो इस प्रकार की आकिरती है तो यह जो है यह पूर्वी घाट है और यह पस्टमी घाट परवत है ठीक है तो इधर क्या है इधर क्या है पानी ही पानी है यानि जलमगर है इधर भी जलमगर है ठीक है यह अरब की खारी है और यह बंगाल की खारी है यानि अरब सागर है यहाँ पे तो यहाँ पे अगर गर मतलब ध्यान से गर देखा जा है तो यहाँ पे कुछ पहारी छेत्र हैं यानि पहार जो है विछेववे हैं इस प्रकार के पहार विछेव हैं यानि कि यह āठीन त्थ शनलिजेवे हैं अठ्डेक्र पinhosक्ते पहार से निकल जाती है तो रियातत तो यहां भी पहारी ही पाई जाती है यानि यह सभी छेत्र में क्या पाई जाती है पहारी ही पाई जाती है इसमें भी पहारी ही पाई जाएगा लेकिन यहां जिस प्रकार से यह लंगवत पाई जाएगी तो यह समांतर पाई जाएगी यानि कि एक लाइन से पाई जाएगी जैसे कि इस प्रकार से यह क्या है यह सही लाइन है लेकिन कुछ यहां पर है कुछ तो वे क्या हो जाते हैं, वे लंबुवत हो जाते हैं, ठीक है, तो ये जो रिया तठ है, रिया तठ में जो पहारी पाई जाती हैं, ठीक है, यानि समुद्र के, समुद्र भाग में जो पहारी पाई जाती हैं, कैसी पहारी होती हैं, लंबुवत होती हैं, लेकिन अगर हम परकार तो इसी परकार से हमारे वीडियो से जूड़े हैं फिर मिलते हैं अगले वीडियों तब तक कि लिए जाएंद